आज बात करते हैं price action के बारे में। देखो, यूं तो price action के कई सारे सेशंस, वीडियोस आपने देखे होंगे, लेकिन ये थोड़ा सा अलग हो सकता है आपके लिए, क्योंकि मेरा फोकस हमेशा रहता है कि कोई भी चीज़ अगर मैं समझा रहा हूं तो सिर्फ टेक्निकल चीज़ें ना समझाऊं, उसके पीछे का कॉन्सेप्ट भी समझाऊं। तो price action से रिलेटेड जितनी चीज़ें हैं, जितनी चीज़ें होती हैं, उसके पीछे का कॉन्सेप्ट भी हम समझते हुए चलेंगे, जो मुझे लगता है बहुत कम जगह पे या फिर ना के बराबर सिखाया गया होता है या लोगों को इस तरीके से पता होता है। क्योंकि अगर सही कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया ना, क्योंकि कॉन्सेप्ट को समझा जाता है, बाकी जितनी टेक्निकल चीजें होती हैं उसको रटा जाता है, याद किया जाता है, और याद करना हमेशा डिफिकल्ट होता है, समझना आसान होता है अगर उसको आसान तरीके से समझाया गया हो तो। और आप जानते हैं हमारी यूएसपी यही रही है कि हम आसान तरीके से समझा पाते हैं और लोग समझ जाते हैं, तो ठीक है। तो आज का price action, अच्छा price action देखो ऐसी चीज है ना, आप स्टॉक मार्केट में इक्विटी ट्रेड करो, ऑप्शन ट्रेड करो, कमोडिटी ट्रेड करो, फॉरेक्स ट्रेड करो, क्रिप्टो ट्रेड करो, किधर भी जाओ आपको ट्रेडिंग वेडिंग करनी है तो price action हर जगह चाहिए, हर जगह काम आएगा। क्योंकि किसी भी ट्रेडिंग में प्राइस का ही तो खेल है, उस कीमत का ही तो खेल है। कीमत बढ़ेगा घटेगा या दोनों में से कुछ भी नहीं होगा। जिस आदमी ने इसको पहले ही समझ लिया वो खेल जाएगा, वो प्रॉफिट बना लेगा। तो इस प्राइस के एक्शन को, एक्शन मतलब किसी चीज को हम एक्शन में कब कहते हैं, जैसे मैं चल रहा हूं तो मैं एक एक्शन में हूं, मतलब इस ये कौन सा एक्शन हो रहा है, चलने वाला एक्शन हो रहा है, मतलब एक तरह का मूवमेंट हो रहा है। अब जैसे मैं बात कर रहा हूं तो बात करने में एक एक्शन कर रहा हूं, कौन सा एक्शन कर रहा हूं, बोलने वाला एक्शन कर रहा हूं। प्राइस का कौन सा एक्शन है, दो तीन एक्शन है, तीन ही एक्शन है। कौन कौन से तीन एक्शन है वो भी बात करेंगे हम। नहीं तीन नहीं है, ज्यादा है, मैं बोली क्या, हाँ ज्यादा है। कौन कौन से ज्यादा है वो भी आज हम सब समझेंगे। उसके साथ ही एक इस पर भी जरा बात करेंगे सर, बीइंग अ ट्रेडर आप कैसे लाखों रुपए बचा सकते हो। एक ऐसा एरिया होता है जो किसी ट्रेडर के लिए ये लाखों रुपए का खर्चा है, और अगर आप बहुत एग्रेसिव ट्रेड करते हो, बहुत ज़्यादा ट्रेड करते हो, तो ये शायद लाखों नहीं करोड़ों का खर्चा है जिससे आप बच नहीं सकते, बिल्कुल नहीं बच सकते। आज हम वो तरीका निकलेंगे, निकालेंगे, बताएंगे कि लाखों या करोड़ों कैसे बचाया जा सके, हमको उसमें से कुछ नहीं देना, वो पूरा का पूरा पैसा अपना। उस तरीके पर भी जरा बात करते हैं। अच्छा, price action में ना सर, प्राइस का जो मूवमेंट है, प्राइस का जो खेल है, प्राइस का जो एक्शन है, मेजरली आप समझोगे तो दो चीजों पर डिपेंड करता है, डिमांड और सप्लाई। अब कॉन्सेप्ट समझना, मैं रटवा नहीं रहा, रटवाने का मैं सीधा ट्रेंड फ्रेंड पर आ जाता, फिर मैं रटवा देता आपको। मैं कॉन्सेप्ट समझने पर ज्यादा फोकस करता हूं। प्राइस का मूवमेंट सर डिमांड और सप्लाई का खेल होता है। आप स्टॉक मार्केट को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, आप ऐसा देखो कोई नया नया मोबाइल फोन लॉन्च होता है, ओप्पो का, वीवो का, सैमसंग का। आप देखो जब नया नया मोबाइल फोन लॉन्च होता है तो दुकानदार उसकी प्राइस में कोई नेगोशिएशन नहीं करेगा। भैया पचास हज़ार रुपये का फोन है तो पचास हज़ार रुपये में मिलेगा, वो उनचास हज़ार भी नहीं करेगा। कोई ज़्यादा अच्छा बड़े नेगोशिएशन, दोस्ती यारी निकाल ली, रिश्तेदारी निकाल ली, वो मारवाड़ियों की तरह जो मारवाड़ी रिश्तेदारी निकालने में माहिर होते हैं, रिश्तेदारी निकाल करके वो कम करवा ही लेते हैं। आप में भी अगर वो स्किल है तो चलो हज़ार डेढ़ हज़ार कम करवा लोगे, लेकिन मैक्सिमम टाइम पे मैक्सिमम लोगों के साथ कोई कुछ दाम मोल भाव नहीं होता। प्राइस अगर पचास हज़ार है तो पचास हज़ार में मिलेगा। शुरुआत में क्या होता है, जब फोन नया नया लॉन्च होता है या कोई भी चीज़ नया नया जब लॉन्च होता है, मार्केटिंग, प्रमोशन, हाइप चारों तरफ एकदम क्रिएट किया हुआ है, आदमी के दिमाग पर वो ब्रांड को, वो प्रोडक्ट को एकदम हावी कर दिया गया है, चारों तरफ advertisement, TV, mobile phone, ad fat दिखा दिखा करके। अब आदमी एकदम एक्साइटेड है उसके लिए। अब जब आदमी एक्साइटेड है तो क्या चीज बढ़ी हुई है? डिमांड बढ़ी हुई है उस प्रोडक्ट की। वो जो नया मोबाइल फोन लॉन्च हुआ है उसके डिमांड को बढ़ाया गया है थ्रू एडवर्टीजमेंट, थ्रू अलग-अलग स्ट्रैटेजी, थ्रू अलग-अलग बहुत सारी चीजें कर करके। तो हर आदमी वही सोच रहा है मुझे वो फोन चाहिए, मुझे वो फोन चाहिए, मुझे वो फोन चाहिए, मुझे वो। लेने वाले ज्यादा हैं, इसका मतलब उसकी डिमांड ज्यादा है। ठीक। अच्छा, कोई चीज की जब डिमांड ज्यादा बनाई गई या बन गई, जो भी हो, अल्टीमेटली डिमांड अगर ज्यादा है तो उसकी प्राइस नहीं गिरेगी। खरीदने वाले ज्यादा हैं तो काय को घट, बेचने वाला घटाए भैया। दुकानदार देख रहा अरे मेरे पास तो एक हज़ार कस्टमर की लाइन लगी हुई है, हम ना घटाने वाले ना, ना जाओ बहुत है तुम्हारे से लेने वाले। जैसे एप्पल के फोन देखो, एप्पल के फोन्स की डिमांड हमेशा बनी ही रहती है तो घटाते नहीं है भैया, वो नेगोशिएट नहीं करते। ऐसा ही इधर भी होता है सेम। आप देखो जब वो फोन धीरे धीरे दो तीन महीनों तक तो अपने पीक पर ही रहता है, नेगोशिएट नहीं करेंगे, लेकिन तीन चार महीनों बाद, छह महीने बाद उसकी डिमांड घटती चली जाती है, लेने वाले कम होते चले जाते हैं, क्योंकि जिन्होंने लेना था वो एक्साइटेड होकर के शुरुआत में ले लिया, अब लेने वाले की अब मार्केट हो गया ठंडा, यानी कि सर उसका डिमांड हो गया है कम, सप्लाई हो गया कम। जब डिमांड सप्लाई कम हो गया तब उसकी प्राइस गिरेगी क्या? अब पचास हजार का फोन कंपनी निकालेगी, भैया पैंतालीस में ले लो, चालीस में ले लो, अड़तीस ले लो, ये लोगे तो ये भी फ्री दे देंगे, वो भी फ्री दे देंगे। फिर पता चले वो फोन आपको तीस हजार रुपये का ही मिलने लग गया। दो तीन साल बाद देखोगे तो वो फोन आपको पंद्रह बीस हजार का मिल रहा है, जो कभी पचास का हुआ करता था, यानी कि प्राइस उसकी गिर गई। अब यहां पर प्राइस के साथ कौन कौन से एक्शन हो रहे हैं? शुरुआत में सबसे पहला एक्शन तो हुआ तो प्राइस को टॉप पे लेके गया गया, एकदम टॉप पे, प्राइस को एकदम टॉप पे लेके गया, यहां से हिलने को तैयार नहीं है भैया। दो तीन महीनों बाद, दो तीन महीनों तक क्या होता है, प्राइस यहीं पर है, यहीं पर है, यहीं पर है, यहीं पर है, यहीं पर है। दो तीन महीनों बाद प्राइस गिरना शुरू होता है, तड़ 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 तड़, यही खेल होता है सर।
प्राइस को टॉप पे लेके गया, कुछ टाइम तक टॉप पे ही रहा, उसके बाद प्राइस नीचे हुआ। तो यहां पर बेसिकली प्राइस के साथ तीन मूवमेंट हुए, आगे और मूवमेंट होंगे, वो अब आगे बात करेंगे। तो खेल समझ गए सर, सारा खेल डिमांड और सप्लाई का है। जिस चीज की डिमांड बढ़ेगी प्राइस उसका बढ़ा देगा, जो बेचने वाला है उसका प्राइस बढ़ा देगा। अच्छा, डिमांड किसकी तरफ से आएगी? कस्टमर की तरफ से, खरीदने वालों की तरफ से। हम अगर स्टॉक के बायर हैं, कोई ऑप्शन के हम बायर हैं, या क्रिप्टो फॉरेक्स किधर भी कुछ भी, आप अगर उसके बायर हो और ज्यादा लोग बाय करने वाले हैं, उसकी डिमांड बढ़ गई तो बेचने वाला प्राइस ऊपर। अच्छा, डिमांड है नहीं, कोई खरीदने वाला है नहीं यार, छोड़ दे यार, दूसरा चीज ले लेंगे, तो प्राइस नीचे। ठीक, इतनी बात समझ में आती है सर? सारा खेल डिमांड और सप्लाई का है। अब pattern of price movement sir, एक चीज ये समझो, आगे बात करेंगे, इसका रेलेवेंस सब आएगा आगे। पैटर्न का मतलब क्या होता है? आपने कभी वो, अ, जासूसी वाली फिल्में देखी हैं? जैसे अभी सात आठ महीने पहले एक फिल्म, फिल्म आई थी कठपुतली, अक्षय कुमार के डिज्नी हॉटस्टार पे। उसमें क्या था कि वो जो एक मर्डर था, शुरुआत में किसी को पता नहीं चल रहा कौन मर्डर कर रहा है। तो अक्षय कुमार जब उस केस पे काम करना शुरू किया तो अक्षय कुमार ने पैटर्न ऑब्जर्व करने शुरू किए मर्डर का। पैटर्न क्या देखा उसने? उसने देखा स्कूल की बच्चियों का ही सिर्फ मर्डर हो रहा है, हाँ, और जिस जब मर्डर किया जा रहा है तो उसके साथ एक डॉल रखा जा रहा है, पुतला रखा जा रहा है, और मर्डर मेरे बेरहमी से किया जा रहा है। दो तीन पैटर्न उसने और निकाले, ये भी चीज कर रहा है। मतलब जो मर्डरर है जब भी मर्डर कर रहा है ये ये चीजें कर रहा है हर मर्डर के साथ। तो अब अक्षय कुमार ने हर मर्डर के साथ, हर मर्डर के साथ कनेक्शंस निकाले, क्या क्या कॉमन चीजें हो रही हैं यहां पर, उसी को बोलते हैं पैटर्न। इस पैटर्न को ऑब्जर्व करने का फायदा क्या निकाला उसने? अगला मर्डर वो कब और कहां करेगा उसका प्रेडिक्शन अक्षय कुमार ने पहले ही कर लिया। और यही होता है, उसका प्रेडिक्शन जब सही बैठ जाता है तो लास्ट में मर्डर करने से पहले उस जगह पे पहुंच के मर्डर को दबोच करके दिड़िम दिड़ाम करके खेल कर देता है उसका। यहां पर हमारे को पहले क्या पकड़ना है? प्राइस। प्राइस ऊपर जाएगा या प्राइस नीचे जाएगा, इसका प्रेडिक्शन हमको पहले ही करना है, तभी तुम प्रॉफिट कमा पाएंगे। उसने पैटर्न को ऑब्जर्व करके मर्डरर को पकड़ लिया। अक्सर आप जासूसी वाली फिल्मों में देखो, मर्डरर को या क्रिमिनल को ऐसे पकड़ा जाता है, पैटर्न। अच्छा, हिंदुस्तान में ये इस शहर पर अटैक करने वाला है, यहां नौ अटैक यहां कर चुका है, दसवां अटैक यहां करेगा, चलो पकड़ लिया। अगर पैटर्न से ही पकड़ लिया उसने तो। इसी तरीके से प्राइस का मूवमेंट का पैटर्न समझ लिया तो अगला हम पकड़ लेंगे कि प्राइस ऐसा अगला बनेगा, प्रॉफिट कमा लेंगे। ठीक, पैटर्न का ये खेल होता है। अब किस किस तरह के पैटर्न होते हैं आओ वो भी समझेंगे। हाँ, ट्रेंड, पैटर्न के साथ अभी बात करने से पहले थोड़ा ट्रेंड समझते हैं।
सब एकदम देसी भाषा में नॉर्मल लैंग्वेज में समझा रहा हूं। स्टॉक मार्केट तो बाद में आएगा, पहले हम जो आसपास की चीजें देखते हैं वहां से अगर हम चीजों को रिलेट कर पाएं, वहां से चीजों को समझ पाएं, तो स्टॉक मार्केट का फंडा भी समझना आसान हो जाएगा। ट्रेंड क्या होता है सर? स्टॉक मार्केट की भाषा में छोड़ दो, trend up trend down trend भाड़ में जाए। हमारे नॉर्मल सोसाइटी में किस किस तरह के ट्रेंड होते हैं आपने देखा होगा। इन दिनों जो ट्रेंड चल रहा है, ज्यादातर लोग लंबी लंबी दाढ़ी रखते हैं, ऐसा पहाड़ टाइप का, ऐसा ऐसे एकदम चोंच निकल आएगा ऐसा करके, जिसको भोंक दे चुभ जाए, चाकू चाकू को जरूरत नहीं, दाढ़ी से भोंक दे, तो ऐसा ट्रेंड चला हुआ है, बहुत सारे लोग ऐसा रखते हैं। कुछ सालों पहले आप देखोगे पैंट पहनने का कैसा ट्रेंड होता था, वो बेल बॉटम टाइप का होता था, जो अमिताभ बच्चन डॉन पुरानी फिल्मों में ऐसा नीचे लहंगा टाइप नहीं होता था। कुछ साल पहले, पाँच सात साल पहले या दस साल पहले ऐसा ट्रेंड था, बेल बॉटम जीन्स पैंट चलता था। आज नहीं हो वो, आज नीचे सिकड़ा हुआ जीन्स पहनते, सिकड़ा हुआ पैंट पहनते, चिपक जाए एकदम और उठा हुआ। कई बार आप देखते हो कि बारिश हो रही है तो तीन दिन से बारिश ही हो रही है, मतलब नहीं कहते कि अरे अभी तो रेनी मौसम का ट्रेंड, बारिश का ट्रेंड चल गया है, तीन दिन से बारिशें हो रही है। बेल बॉटम पहनने का ट्रेंड चला हुआ है, दाढ़ी रखने का ट्रेंड चला हुआ है। अच्छा, एक ट्रेंड क्या हमेशा रहेगा क्या? ना, ट्रेंड बदलता है। ट्रेंड की खासियत ही यही है, ट्रेंड कितना भी बढ़िया, कितना भी फेवरेबल हो या अनफेवरेबल हो, वो बदलेगा जरूर। सर लंबी दाढ़ियों का ट्रेंड अगर अभी है तो कुछ टाइम बाद नहीं रहेगा। बेल बॉटम पैटर्न पैंट का ट्रेंड था तो आज नहीं है। बारिश का ट्रेंड अगर तीन दिनों से चला आ रहा है तो चौथे दिन बदल जाएगा, धूप उग जाएगी। ठीक, प्राइस का भी ऐसे ही ट्रेंड है। प्राइस का एक्शन क्या है सर? ऊपर जाना या नीचे जाना, या ना ऊपर ना नीचे, बीच में टिके रहना, ये तीन एक्शन है। अब कोई भी एक्शन अगर लगातार बार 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 हो रहा है तो ट्रेंड बढ़ जाता है। प्राइस यहां से तड़ से एक्शन लेके ऊपर गया, तड़ से अगला एक्शन लेके ऊपर गया, तड़ से अगला एक्शन लेके ऊपर गया, तो हम इसको क्या कहेंगे? अरे लगातार ही ऊपर जा रहा है प्राइस। इसका मतलब अगर ऐसा हो रहा है तो हम इसको कह देते हैं अप ट्रेंड। अच्छा, फिर हम देखते हैं यहां पर प्राइस है, अगला एक्शन नीचे आया, अगला एक्शन फिर नीचे आया, अगला एक्शन फिर नीचे आया। हम देख रहे हैं बार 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 लगातार प्राइस नीचे जा रहा है, तो हम इसको क्या देते हैं, कह देते हैं डाउन ट्रेंड। मेरी हैंडराइटिंग पर मत जाना, बड़ी खराब हैंडराइटिंग है मेरी, मुझे कई बार समझ नहीं आता लिखने के बाद क्या लिखा था मैंने, सोचना पड़ जाता है मुझे, तो आपको तो सोचना पड़ेगा ही पड़ेगा। ऐसा ही है, इतना बियर कर लेना, लेकिन समझा तो देता हूं ना, बोल करके बढ़िया है समझा देता हूं, हैंडराइटिंग को मारो ना गोली, ठीक है। ऐसे मैंने ड्रेसिंग, बियर्ड, रेनी, ट्रेंड कुछ भी तरह का, तो प्राइस के साथ ऐसा ट्रेंड होता है, ठीक। ट्रेंड समझ आया, पैटर्न समझ आया, सप्लाई और डिमांड का खेल समझ आया, बायर और सेलर की क्या मेंटेलिटी होती है, डिमांड बढ़ने पे, सप्लाई घटने पे, सप्लाई बढ़ने पे, वो समझ में आ गया। अब आओ <clears throat> प्राइस ट्रेंड अच्छे से समझते हैं। प्राइस ट्रेंड में सबसे पहला सर जैसे हमने बात किया अप ट्रेंड, मतलब प्राइस अगर लगातार बढ़ रहा है तो लगातार बढ़ते हुए प्राइस को हमने क्या बोल दिया, अप ट्रेंड बोल दिया। सर हाई डिमांड, इसके पीछे का अगर लॉजिक समझोगे आप, लगातार प्राइस अगर बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है? किसी स्टॉक का, किसी ऑप्शन का, किसी क्रिप्टो का, किसी करेंसी का अगर प्राइस लगातार बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है? डिमांड लगातार है उसकी। अगर आईफोन नया 15 टाइटेनियम वाला लॉन्च हुआ है, खरीदने वालों की भीड़ ही कम नहीं हो रही है, डिमांड बनाई हुआ है, तो उसका प्राइस गिरेगा क्या? ना गिरेगा। हालांकि उस केस में वो वैलिड नहीं है कि बढ़ा सके, लेकिन जितनी ऐसी चीजें हैं जो वेरिएबल हैं, जिनका प्राइस बढ़ाया जा सके, उनकी चीजें बढ़ती है। जिसका सबसे बड़ा लाइव एग्जांपल स्टॉक मार्केट में है। किसी शेयर या किसी ऑप्शंस का आप देखो, प्राइस कब बढ़ता है? जब लगातार बहुत ज्यादा बायर्स हैं। हम ऑप्शन चेन एनालिसिस जब करते हैं तो वहां भी तो यही देखते हैं कितने बायर कितने सेलर। अगर ज्यादा बायर हैं तो हम हम क्या समझते हैं, प्राइस बढ़ेगा क्योंकि बायर ज्यादा है। कॉमन सी चीज। तो प्राइस बढ़ने का यानी कि अप ट्रेंड अगर है तो अप ट्रेंड के पीछे का लॉजिक क्या है? डिमांड ज्यादा है, खरीदने वाले ज्यादा है, तो up trend. Same down trend अगर आप देखो तो लो ऑफ डिमांड, डिमांड घटी। किसी को अगर लग रहा है कि भैया ये बहुत महंगा है या इसका वैल्यू नहीं है, ये ठीक नहीं है, नहीं लेंगे, बायर हैं ही नहीं, खरीदने वाले छोड़ जा रहे हैं, हट हट रहे हैं, वो प्राइस नीचे गिरता चला जाएगा, गिरता चला जाएगा, गिरता चला जाएगा। कब तक गिरेगा और ये प्राइस कब तक बढ़ेगा, अभी वो भी बात करेंगे। और कब तक बढ़ेगा, वो उस जगह पर वही टिकेगा या नीचे आएगा, उसका क्या साइकोलॉजी और लॉजिक होता है, अभी वो भी जरा समझते हैं। तीसरा होता है सर साइडवेज। साइडवेज क्या होता है? डिमांड और सप्लाई बराबर है, मतलब डिमांड भी नहीं बढ़ रही और डिमांड कम भी नहीं हो रही, डिमांड बढ़ भी नहीं रही है, तो प्राइस उतने पे ही रहेगा। मतलब अगर कोई मान लो आलू का भाव है, आलू 20 रुपए मिल रहा है और 6 महीने से आप देखो 20 रुपए ही आलू है, ना 21 हो रहा है ना 19 हो रहा है, इसका मतलब उसका डिमांड सप्लाई पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, उतने ही बायर वायर हैं, पीछे से सप्लाई भी उतनी हो रही है और उसको खरीदने वाले भी उतने ही हैं, पीछे से सप्लाई भी उतनी हो रही है, खरीदने वाले भी उतने हैं, तो वो 20 का 20 ही रहेगा। लेकिन अगर पीछे से सप्लाई घट जाए, डिमांड तो बढ़ेगी ना, क्योंकि आलू खाने वाले छोड़ेंगे नहीं, तो उसका प्राइस बढ़ जाएगा। लेकिन सप्लाई और ज्यादा पीछे से बढ़ जाए, जहां पता चले 10 टन आता था वहां 15 टन आने लग जाए और खरीदने वाले उतने ही हैं, उसकी प्राइस सप्लाई ज्यादा हो गई, खरीदने वाले कम हो गए, कम नहीं हुए उतने ही रह गए, लेकिन उसके अनुपात में सप्लाई बढ़ गया तो प्राइस नीचे आएगा। समझ आ रही है ना बात? समझा पा रहा हूं मैं? मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए समझा पा रहा हूं। मत समझा रहा, एकदम देसी अंदाज में एकदम समझ आ रहा है, एकदम दिल दिल में घुस रही है बात, दिल ऐसा ही इधर तो दिमाग है, दिल में घुस रही है बात, दिल इधर इधर नहीं इधर है, हाँ मेरा बाया है ये, ठीक है। Sideways, up trend, down trend, इसका लॉजिक हमारे को समझ में आ गया। अब आओ आगे, अब आप Price Action Trading, अभी तो हम price action की बात कर रहे हैं, Price Action Trading को अगर आप डिटेल में सीखना चाहते हो, देखो Option Trading में या किसी भी तरह के ट्रेडिंग में ना कुछ बेसिक्स पिलर्स होते हैं और आप उन बेसिक्स पिलर्स को इग्नोर नहीं कर सकते अगर आप उस ट्रेडिंग में पैसा कमाना चाहते हो तो। उन्हीं बेसिक पिलर्स में से एक पिलर है Price Action. अगर आप जीरो से Price Action को सीखना चाहते हो आसान भाषा में, तो आपको एक ऑडियो बुक बताता हूं, Price Action Trading. ये ऑडियो बुक मिलेगा आपको Kukufm पर। Kukufm इंडिया का लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है, जहां ढाई मिलियन से ज्यादा पेड सब्सक्राइबर्स हैं और यहां ट्रेडिंग और स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कई सारे अच्छे अच्छे ऑडियो बुक्स हैं जिन्हें आप लगातार सुनकर अपने ट्रेडिंग को बेहतर बनाकर ज्यादा कमाई कर सकते हो। और Kukufm अब आपको दे रहा है 50% डिस्काउंट पहले महीने के मंथली subscription पर, यानी कि 99 नहीं सिर्फ 49 ही पे करना पड़ता है, यानी कि 10,000 से ज्यादा ऑडियो बुक्स का एक्सेस सिर्फ आपको 49 देकर के मिल जाता है। मगर इसके लिए हमारा कूपन कोड SRS50 use करना बिल्कुल ना भूलना। ऐप डाउनलोड करने का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में डाल दिया है। अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, टाइम फ्रेम ऑफ ट्रेंड। अब जरा ये समझो सर, ये क्या होता है? टाइम फ्रेम 5 मिनट का चार्ट देखें, 10 मिनट का देखें, 15 मिनट का देखें, 1 घंटे का देखें, एक दिन का देखें, महीने का देखें, हफ्ते का देखें, पूछते हैं बहुत सारे लोग कमेंट में। तो सर समझो, सबसे पहले ये एनालाइज करो कि आप हो कौन, आइडेंटिफाई करो खुद को, आप कौन हो। आप कौन हो कहने का मतलब, अगर आप ट्रेडर हो तो ट्रेडर हालांकि कई सारी कैटेगरी हैं, डेफिनेशन देखने जाओगे तो कई सारे कैटेगरी हैं ट्रेडर के, लेकिन मोटा मोटी मेरे को समझ में आता है दो ही टाइप की कैटेगरी होती है सर, स्कैल्पर और पोजिशनल ट्रेडर। स्कैल्पर क्या होता है? कुछ सेकंड्स, कुछ मिनट या कुछ घंटे में एंट्री लेकर के जो एग्जिट होने वाले होते हैं उनको हम कहते हैं स्कैल्पर। स्कैल्प, तुरंत घुसा तुरंत निकला। लेकिन पोजिशनल कौन होते हैं? जो आज बाय करा है, कल परसों तरसों एक हफ्ते की पोजीशन बना के बैठे हैं या एक महीने की पोजीशन बना, बना के बैठे हैं, 2 महीने की पोजीशन बना, बना के बैठे हैं, 6 महीने तक की पोजीशन, पोजीशन बना के बैठे हैं, इनको हम पोजिशनल ट्रेडर कहते हैं। सबसे पहले तो आप ये एनालाइज करो, अगर आप स्कैल्पर हो तो आपके लिए छोटे टाइम फ्रेम अच्छे हैं, क्योंकि लंबा देख करके आप क्या करोगे, उसी में आपको डिसाइड करना है। अब जैसे मैं यहां पर ये मैंने खोल रखा है, आप अगर देखो ये शून्य प्लेटफॉर्म मैंने खोल रखा है। शून्य प्लेटफॉर्म मैंने क्यों खोल रखा है, शून्य पर मैं क्यों चार्ट दिखा रहा हूं, इसका रेलेवेंस भी थोड़ी देर में बताता हूं। अब यहां पर 5 मिनट में मैंने सेलेक्ट कर रखा है, मुझे ऐसा दिख रहा है। मैं अगर 1 मिनट सेलेक्ट कर रहा हूं तो मुझे कुछ अलग सा दिख रहा है, देख रहे हो एकदम अलग बदल गया ये पैटर्न पूरा, ऐसा ऐसा। इसका मतलब अभी समझाता हूं, वो एकदम उल्टा ही हो गया ये। अगर मैं इसको 1 घंटा कर दूं, पैटर्न ही बदल गया पूरा। अगर मैं इसको 5 मिनट कर दूं, पैटर्न बदल गया पूरा। यानी कि हर टाइम फ्रेम पर पैटर्न पूरा ही खेल बदल जाता है सर। एक मिनट और एक घंटे में पूरा खेल बदल जाएगा, एक दिन और एक हफ्ते के पैटर्न में पूरा खेल बदल जाएगा। तो आपको प्राइस का पैटर्न देखना है तो पहले यह समझो कि आप कौन हो, आप कौन से वाले कैटेगरी में हो। आप अगर स्कैल्पर वो हो जो एक मिनट में घुस के एक मिनट में निकलने वाले हो, तो आपको पांच मिनट का चार्ट देखना चाहिए। पांच मिनट के चार्ट में अच्छा समझ में आएगा आपको। लेकिन आप अगर पोजिशनल ट्रेडर हो तो आप पूरे दिन का चार्ट देखो, हफ्ते का चार्ट देखो, महीने का चार्ट देखो, और सिर्फ एक महीने का चार्ट नहीं, कई महीनों का चार्ट। जितना ज्यादा आप चार्ट देखोगे उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा है। कारण क्या है, जितना ज्यादा चार्ट, जितना बड़ा चार्ट, जितना ज्यादा टाइम फ्रेम का चार्ट, आपके डेटा ज्यादा मिल गया। अच्छा, एनालाइज करने के लिए कह रहा हूं, एनालाइज करने के लिए जितना बड़ा चार्ट आप देखोगे, जितना ज्यादा टाइम फ्रेम का, आपको एनालाइज करने के लिए डेटा ज्यादा मिलेगा। लेकिन आप छोटे टाइम पीरियड वाले हो, एक मिनट, दो मिनट, दस मिनट वाले, तो इतना लंबा आपको देखने का मतलब है नहीं। हाँ, एक एक मिनट का टाइम फ्रेम पीछे तक चले जाओ, एक मिनट एक महीना तक पुराना देख लो, अच्छा है, लेकिन एक एक मिनट पे। अगर आप सेकंड वाले हो, अगर एक दो मिनट में खेलने वाले हो तो पांच मिनट वाला, दो तीन मिनट पांच मिनट में खेलने वाले हो तो पंद्रह मिनट वाला, ये बेनिफिट है, मैंने ये होना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। तो पहले तो ये आइडेंटिफाई करो आप स्कैल्पर हो, पोजिशनल हो, उसके हिसाब से डिसाइड करो। और ज्यादातर लोग मुझे लगता है स्कैल्पर ही होते हैं, तो स्कैल्पर के लिए पांच मिनट का टाइम फ्रेम इज गुड मेरे हिसाब से। ऐसा कुछ ये नहीं है कि पांच ही मिनट नहीं, ये रूल है, रूल वूल कुछ नहीं है। आप एक्सपेरिमेंट करते रहिए, कई बार पांच में आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, दस में रिजल्ट मिलेगा, कई बार एक में अच्छा मिलेगा, वो करने करते करते प्रैक्टिस हो जाती है। अब अगर स्कैल्पर हो या किसी भी तरह का ट्रेडर हो, एक सबसे बड़ा पेन है सर आपका ब्रोकरेज। शुरुआत में जो मैंने बोला आपके लाखों बच सकते हैं, ये सर अच्छे अच्छे ट्रेडर्स के ब्रोकरेज लाखों और करोड़ों में जाते हैं, और इसको बचाने का कोई तरीका नहीं होता है। लेकिन एक तरीका आपको बता दूं, शून्य को यूज करो सर। फिनवेशिया बाय शून्य एक ब्रोकर है। ये ब्रोकर एक ऐसा ब्रोकर है जो कि लाइफ टाइम तक कोई ब्रोकरेज आपसे नहीं लेता। इक्विटी ट्रेड करो, एफएनओ ट्रेड करो, कमोडिटी ट्रेड करो, किसी पे भी लाइफ टाइम जीरो, कोई एम एएमसी भी नहीं लगा आप पे। बहुत सारे होते हैं subscription लो तब जाके होगा, साल का इतना दे देना, इधर कुछ नहीं, जीरो में एंट्री करो और लाइफ टाइम तक जीरो ही। सेबी से रजिस्टर्ड भी है, सारे एक्सचेंजेस पर है ये, एनएसई, बीएसई, एमसीएक्स 2009 से है, नया भी नहीं है, और एनबीएफसी से इनको लाइसेंस भी अब मिल चुका है। और आप अगर ये कहते हो कि हम नहीं मानते जीरो ब्रोकरेज कैसे हो सकता है, सब तो बीस बीस रुपए लेता है, ये जीरो कैसे लेगा, तो आपको कैलकुलेट करके दिखा देता हूं, रुक जाओ, ये लो सर, ये इनका ब्रोकरेज कैलकुलेटर है, आप भी खोल सकते हो। मैंने यहाँ पे इक्विटी सेलेक्ट किया है, सौ रुपए में मैंने खरीदा, एक सौ दस रुपए में मैंने बेचा, मैंने पांच क्वांटिटी डाल दी है। और जब मैं कैलकुलेट बटन दबाता हूं तो नीचे देखो सर ब्रोकरेज वाला कॉलम बिल्कुल जीरो है। आपको यहां किसी में बीस, किसी में बाईस, किसी में अठारह ऐसा दिखेगा, यहां बिल्कुल जीरो है। ठीक है, अब हो गया यकीन, तो आगे बढ़ते हैं।
अब सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस बिना इसको समझाए प्राइस, price action को अच्छे से समझ ही नहीं पाओगे, क्योंकि बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट यहां पर छुपा हुआ है जो भी आपको समझाएंगे। देखो सर, जब प्राइस बहुत महंगा हो जाता है, किसी चीज का दाम बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, तब बायर कम होने लग जाते हैं और उसी को हम कहते हैं रेसिस्टेंस। समझ में नहीं आया होगा, अभी समझाता हूं। देखो, जब सामान किसी चीज का प्राइस बढ़ रहा है, बढ़ रहा है कहने का मतलब ऐसे ऐसे बढ़ता है, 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 बढ़ता है। अब ये एक ऐसा पॉइंट है जब सबको लगने लग गया है अरे ये तो बहुत महंगा हो गया है, ये हजार रुपए प्राइस पहुंच गया है यहाँ पे, इसकी कीमत तो 600-700 होती तो बहुत थी, लेकिन ये हजार रुपए पहुंच गया है, बहुत ज्यादा महंगा हो गया है, लोगों को ये फील होने लग गया। तो अब क्या होगा, अब लोग यहां पर आगे खरीदना बंद कर देंगे, अब बेचना शुरू कर देंगे जिन लोगों ने खरीदा होगा, क्योंकि उनको लग रहा है अरे बहुत महंगा हो गया है, अब कोई खरीदे, बेचो इसको, बेच करके अपना प्रॉफिट निकलो। अब क्या होगा, यहां पर गिरने लग जाएगा प्राइस, क्योंकि लोग बेचने वाला ज्यादा हो रहे हैं। अच्छा, जब प्राइस बहुत नीचे चला गया तो अब लोगों को क्या लगा कि बहुत सस्ता हो गया है, तो कहां हजार तक गया था, ये तो 200 में आ गया है भैया, मतलब बहुत ज्यादा यह सस्ता हो गया है। अच्छा, जब ऐसा लगेगा बहुत सस्ता है, फिर क्या करोगे आप? जब कोई चीज आपको लगती है भैया 500 रुपए का टी शर्ट है, मार्केट में सेल में 50 रुपए का मिल रहा है, कैसे लोग कूद पड़ते हैं लेने के लिए? ऐसा ही वो स्टॉक शेयर जो भी है जिसमें भी ट्रेड करते हो, जब इतना सस्ता हो गया है तो खरीदने वाले की बाढ़ आ गई। अब बाढ़ ऐसी आएगी, फिर ये 1000 पे पहुंच गया। अब फिर लोगों को लगा अरे फिर बहुत महंगा हो गया, फिर वही खेल चालू हो जाएगा। ये बढ़ना घटना बढ़ना घटना बढ़ना घटना खेल चलता रहता है। अब देखो यहां पे क्या हुआ सर, ये 1000 रुपए एक ऐसा पॉइंट था जहां पर दो बार प्राइस गया और वहां से नीचे गिरा है। इसको हम बोल देते हैं रेसिस्टेंस, मतलब ऊपर जा रहा है, एक तगड़ा रेसिस्टेंस है, मतलब वहां से लौट के नीचे आ रहा है, ऐसा हम ट्रेडिंग की भाषा में बोलते हैं। लेकिन इसके पीछे का लॉजिक समझो तो लॉजिक ये है कि वो एक ऐसा प्राइस पॉइंट है जब लोगों को लगता है कि यह बहुत ही महंगे पॉइंट पे चला गया है, अब इससे महंगा है, ज्यादा इसका वैल्यू नहीं है, उस पॉइंट से गिरना शुरू हो जाता है, उसी पॉइंट को हम बोल देते हैं रेसिस्टेंस। नहीं ऐसा समझाया कोई आज तक? बताओ, रेसिस्टेंस का मतलब ऐसा समझाया कोई आज तक? लिख के बताओ मुझे कमेंट बॉक्स में, किसी ने समझाया तो दावा देता हूं किसी ने नहीं समझाया होगा। खैर चलो आओ, ठीक है। अच्छा, सपोर्ट क्या होता है सर? 200 रुपए से प्राइस यहां बढ़ा था और 200 रुपए पे वापस आया और लोगों को लग रहा है अरे वो तो बहुत सस्ता हो गया है, 500 रुपए का टी शर्ट अब 50 रुपए में मिल रहा है, खरीदो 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 खरीदो। जब खरीदने वाले ज्यादा आएंगे तो प्राइस, मतलब यहां पे डिमांड बढ़ी, यहां पे डिमांड घटी, तभी मैंने कहा रेसिस्टेंस, जब प्राइस बहुत महंगा हो जाए तब बायर कम होने लग जाते हैं। प्राइस बहुत महंगा हो गया तो बायर कम होने लग गए, और इसको हमने क्या बोला? रेसिस्टेंस। अच्छा, जब इसका जब नीचे प्राइस बहुत सस्ता हो जाए तो बायर ज्यादा आने लग जाते हैं, इसको हमने क्या बोल दिया? सपोर्ट। ठीक, मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रहा? लिख के बताइए मुझे, मजा आ रहा है। चलो, अब एक तीसरी चीज होती है ब्रेकआउट। हमने बात करा था ना अप डाउन, प्राइस का तीन फैक्टर, अप डाउन या फिर साइड। सर ब्रेकआउट भी होता है, अगर डाउन, अगर अप जा रहा है तो अप से अगला अप तोड़ ताड़ करके अप। ब्रेकआउट क्या होता है? <clears throat> प्राइस बढ़ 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 हजार रुपए तक पहुंचा, ठीक, नीचे आया, फिर बढ़ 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 फिर हजार रुपए तक पहुंचा, फिर नीचे आया। तो अब जो लोग एनालाइज कर रहे हैं मार्केट को वो समझ गए कि हजार रुपए इसका मैक्सिमम प्राइस है, अब इससे ऊपर नहीं जा रहा है। अब अगली बार क्या होगा, लोग वेट करेंगे कि इस पॉइंट पर जब हजार रुपए पर आएगा तो या तो यह नीचे आएगा या फिर इसको तोड़ के ऊपर जा सकता है। यानी कि मार्केट में कुछ ऐसा हुआ है उस स्टॉक के साथ या उस ऑप्शन के साथ, कुछ भी खबर ऐसा हुआ है टेक्निकल एनालिसिस देख करके या कोई न्यूज आके उस कंपनी में कुछ हुआ, कुछ भी, कई सारे फैक्टर्स होते हैं, वो लास्ट में हम फैक्टर्स पर भी बात करते हैं। अब ये तोड़ करके चला गया 1200 पर, चला गया 1500 पर। सर जिस पॉइंट पे हजार रुपए को तोड़ करके ये ऊपर गया ना, हम उस पॉइंट को कह देते हैं ब्रेकआउट। ब्रेक कर गया भैया, रेसिस्टेंस तोड़ दिया, रेसिस्टेंस तोड़ करके ऊपर चला गया। और रेसिस्टेंस तोड़ करके जैसे ही ऊपर जाता है, ये समझ लिया जाता है, ये पैटर्न ये बताता है कि भैया अब तो और ऊपर जाएगा, क्योंकि मार्केट में कुछ तो हुआ है कि पिछले दो घंटे से ये हजार रुपए को नहीं तोड़ पा रहा था, या पिछले दो महीने से ये हजार रुपए को नहीं तोड़ पा रहा था, अब कुछ तो हुआ है जो हजार को तोड़ के ग्यारह सौ गया है, मतलब ये बारह सौ भी और तेरह सौ भी जाने की पूरी प्रोबेबिलिटी है। एक बहुत हाइपोथेटिकल फिगर मैं बोल रहा हूं, ग्यारह सौ बारह सौ इतना चेंज कम ही होता है, लेकिन मैं समझाने के लिए इतना बड़ा बड़ा जंप ले ले रहा हूं। तो ऐसे थोड़ी ये हजार से पंद्रह सौ एक ही दिन में कैसे हो जाए, नहीं होता है, समझाने के लिए बोल रहा हूं। हजार से हजार से एक हजार चालीस हो सकता है, एक हजार पचास हो सकता है, ठीक। तो ये मान लिया जाता है कि अब ये तोड़ करके ऊपर जाएगा। इसका क्या लॉजिक है सर? नॉर्मल टर्म्स में आपको समझाता हूं। हथौड़ा लेकर के आप किसी दीवार पर हथौड़ा मारते रहो, टक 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 टक, तीन चार बार आपने मारा हथौड़ा, दीवार टस से मस नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा। अब क्या समझ में आएगा? दीवार बहुत मजबूत है। क्या मैसेज मिला? दीवार बहुत मजबूत है, मैसेज मिला ना। लेकिन हम समझ गए दीवार बहुत मजबूत है, मजबूत है, लेकिन बार बार हथौड़ा अगर मारते रहे मारते रहे मारते रहे, सर वो दीवार मजबूत ही रहेगा या दीवार कमजोर होगा?
सर हजार बार हथौड़ा मार दिए तो मजबूत से मजबूत दीवार भी कमजोर हो जाएगा, अब उसके टूटने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। अब समझना मैं क्या समझाना चाह रहा हूं, ध्यान समझिएगा सर, ऐसे आपको इतना सिंपल तरीके से कोई समझावेगा नहीं। सर ये दीवार है, ये दीवार पर प्राइस जा रहा है, टन नीचे आया, टन फिर नीचे आया, टन फिर नीचे। तो हम क्या समझ रहे हैं, बड़ा तगड़ा दीवार है, मतलब बड़ा तगड़ा रेसिस्टेंस है, मजबूत रेसिस्टेंस है, ये मैसेज मिल रहा है। लेकिन ये जितना मजबूत रेसिस्टेंस है, हम देख रहे हैं कि तीन बार लौट चुका है ये, और चौथी बार जाकर के भी लौटा है, मतलब ये चार बार इस दीवार पे चोट कर चुका है, तो दीवार अब कमजोर होने की पॉसिबिलिटी बढ़ गई है। क्या कमजोर हो चुका है ऐसा हम नहीं कह सकते, ट्रेडिंग की दुनिया में कुछ नहीं कहा जा सकता, सिर्फ पॉसिबिलिटीज प्रेडिक्शंस कहा जाता है कि चार बार ये चोट मार चुका है इस दीवार पर, तो अब इसकी कमजोर होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ चुकी है। तो चांसेस ये हैं कि अगली बार जब ये यहां टच करेगा इस दीवार को, और अगर ये दीवार कमजोर हो चुका है चार बार में, तो इसको तोड़ करके निकल जाएगा। ये प्राइस ब्रेकआउट कर गया, ऊपर चला गया। समझ आ रही बात? ये होता है। सेम रेसिस्टेंस के केस में, रेसिस्टेंस के केस में क्या होगा, इसका उल्टा मान लो, प्राइस जब गिर रहा है, एक दीवार नीचे है, मतलब हजार रुपए का एक, हजार रुपए नहीं, सौ रुपए का एक प्राइस हम मान लेते हैं, ये सौ रुपए का प्राइस का लेवल है, ठीक, सौ रुपए के प्राइस पे गिरा, लेकिन यहां से ऊपर लौट गया, फिर नीचे गिरा, फिर ऊपर लौट गया, फिर गिरा, फिर ऊपर लौट गया। तो मतलब ये जो बॉटम वाला जिसको हम सपोर्ट कह रहे हैं, नीचे वाला सौ रुपए का जो प्राइस है, तीन बार चोट मारा जा चुका है इस पर, तीन बार यहां से लौट चुका है। इसका मतलब बार बार कुछ तो मार्केट में हो रहा है जो प्राइस गिर रहा है, लेकिन इससे लौट करके जा रहा है, तो पॉसिबिलिटी ये है कि इसको तोड़, अगली बार जब आएगा तो ये दाना, इसको कहते हैं ब्रेक डाउन, नीचे सौ रुपए का प्राइस तोड़ करके ये हो सकता है साठ पे, पचास पे, चालीस पे आ जाए। Breakout and break down, जितनी बार नीचे आता चला जाएगा, मतलब एक दीवार पर जितनी बार बार चोट मारोगे सर, वो दीवार कमजोर होने की पॉसिबिलिटी है। मगर उससे पहले दो कॉन्सेप्ट यहां पे समझना। जब दो बार यहां पे टच होके लौटा है तो हम कहेंगे स्ट्रांग सपोर्ट है, मजबूत है। तीसरी बार भी यहां से लौटने की पूरी प्रोबेबिलिटी है, लेकिन तीन चार बार, ये कोई गिनती फिक्स नहीं है, दो तीन हो या तीन चार हो, हम मल्टीपल्स इसको समझ सकते हैं। तीन चार बार अगर ये अगर आकर के लौटा है तो कमजोर होने की पॉसिबिलिटी भी बन जाती है कि ये सपोर्ट अब कमजोर हो रहा है, अब इस सपोर्ट को तोड़ के नीचे कुछ तो हो रहा है ना, बार बार नीचे आ रहा है प्राइस, कुछ तो हो रहा है। ये अगर बार बार ऊपर जा रहा है तो कुछ तो हो रहा है, उसी पॉइंट से ऊपर जाके लौट रहा है।
यही पैटर्न्स ऑब्जर्व करने होते हैं कि बार बार क्या चीज हो रही है, मर्डर ने क्या क्या करके मर्डर किया है, यही चीज करके मर्डर किया है, तो अगला मर्डर यहां पे ये करके करेगा। यही तो समझना होता है प्राइस का पैटर्न, इसी को कहते हैं पैटर्न सर। ठीक है, ब्रेक डाउन हमने बात कर दिया, ब्रेकआउट जो ऊपर की प्राइस तोड़ करके और ऊपर चला है, नीचे का लेयर तोड़ करके और नीचे आ जाए, उसको ब्रेक डाउन कहते हैं। अब साइडवेज थीटा डिके, सर ये जो हमने हजार का प्राइस बोला था और ये जो हमने ह-, सौ का प्राइस बोला था, कितना डिफरेंस है। ऑप्शन ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो या इक्विटी में इतना डिफरेंस थोड़ी होता है, लेकिन समझाने के लिए कह रहा हूँ, तो इतना डिफरेंस थोड़ी होता है, हजार एक हजार पॉइंट थोड़ी हो जाता है। अरे ठीक है, नहीं हो तो समझाने के लिए कह रहे हैं, काहे दिल पे ले रहे हो इतना। ठीक, हाँ, साइडवेज आप देखो पूरे दिन अगर पूरे हफ्ते यूं चला है मार्केट, तो आप इसको कह देते हो सर मार्केट साइडवेज चल रहा है। साइडवेज, साइडवेज मतलब इसके बीच जिनको प्रॉफिट लॉस करना था वो करके निकल चुके, लेकिन जो पोजिशनल वाले हैं उनका थीटा डिके होता रहेगा। आप अगर option trading कर रहे हो, थीटा डिके क्या होता है, समय बीत रहा है लेकिन कुछ निकल नहीं रहा है। इस, ये एग्जाम्पल मुझे लग रहा है थोड़ा कंफ्यूज कर सकता है आपको, मैं दूसरा एग्जाम्पल ले लेता हूं, आ, क्योंकि इतना डिफरेंस देख करके आप कंफ्यूज हो सकते हो। सर आ, मान लो एक ये प्राइस है, प्राइस इसको मैं बोल देता हूं 500 और इसको बोल देता हूं 490। अब इतना तो डाइजेस्टेबल, डाइजेस्टेबल है ना, 490 से 500 के बीच ये घूम रहा है, है ना, तो कोई बड़ा डिफरेंस क्रिएट नहीं हो रहा है। तो ऐसे टाइम पे अगर आप होल्ड करके बैठे हो, बाय करके बैठे हुए हो, समय तो बीत रहा है ना, तो ऑप्शंस के केस में क्या होता है, जो सेलर होता है, हम बायर हैं लेकर के हम बैठे हुए, जो सेलर होते हैं उस, उनकी कमाई बढ़ रही होती है। क्योंकि आपने अगर ऑप्शन चेन एनालिसिस का हमारा सेशन देखा है, बहुत डिटेल में, बहुत देसी भाषा में, बहुत इत्मीनान से समझाया है और भयंकर बढ़िया बढ़िया कमेंट है। लोगों ने यह तक कह रखा है कि हम तीन-तीन साल से ट्रेडिंग कर रहे हैं, लेकिन option trading का इस तरीके से समझाने वाला आज तक कोई नहीं मिला जितना बेहतरीन समझाया है। ऐसे कई सारे कमेंट हैं, आपके सामने वीडियो है, आपके सामने कमेंट बॉक्स खुला है, जाकर के खुद पढ़ लीजिए, वो वीडियो देख लेना अगर नहीं देखे हो ऑप्शन चेन एनालिसिस का, तो वहां पर थीटा डिके प्रीमियम वगैरह वो सब अच्छे से समझाया हुआ है। तो यहाँ उस पर ज़्यादा हम प्रकाश नहीं डालेंगे क्योंकि हमने प्रकाश सारा वहां डाल दिया है। ठीक है, प्रकाश वहां खत्म हो गया, अब इधर प्रकाश लाने का मतलब नहीं। तो आपको ऐसे टाइम पे ज्यादा वेट नहीं करना चाहिए, सर मार्केट बढ़ेगा गिरेगा, हमने पुट ले रखा था हम गिरने का इंतजार कर रहे हैं, कॉल ले रखा है तो हम बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं। इंतजार नहीं करना चाहिए, आपको निकल जाना चाहिए क्योंकि आपका लॉस होता जा रहा है। कैसे लॉस हो रहा है तो उसमें आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, थीटा डिके का पूरा डिटेल हमने बता रखा है उसमें। ठीक, नाउ हमने भी कुछ देर पहले फैक्टर्स पे बात कर रहा था कि कौन-कौन से फैक्टर होते हैं प्राइस के मूवमेंट के। सर सिर्फ technical analysis, candles, chart, indicators, इनसे देख करके, सिर्फ यही चीजें देख करके प्राइस का मूवमेंट नहीं तय किया जाता। इस पर भी डिपेंड करता है, न्यूज पर। टाटा मोटर्स में कोई बड़ी न्यूज आ गई, सरकार का कोई हजार करोड़, दो हजार करोड़, दस लाख करोड़ का कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल गया, तो उसकी प्राइसिंग भाग जाएगी ऊपर, डिमांड बढ़ गया ना, अचानक से रातों रात एक अनाउंसमेंट की वजह से उसका डिमांड बढ़ गया, अब डिमांड बढ़ गया, प्राइस भागेगा, तो वहां सारा टेक्निकल एनालिसिस फेल हो जाएगा, सारा इंडिकेटर ब्रेकआउट मतलब जो जो लगा रखा होगा सब फेल हो जाएगा। इस न्यूज की वजह से सारा तोड़ ताड़ करके प्राइस बढ़ गया। तो सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस पे डिपेंडेंट नहीं रहने का, इन ये सब एक्स्ट्रा फैक्टर है जिन पे बहुत फर्क पड़ता है। सरकार, कल आज को पता चला कि बीजेपी छोड़ करके भैया केंद्र में कांग्रेस की सरकार हो गई, आप देखोगे कितने स्टॉक के प्राइसेस धड़ से गिरेंगे, धड़ से गिरेंगे, क्योंकि कई सारे बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं, बिजनेसमैन जो हैं, उनका मानना है, ऐसा हुआ भी है कि बीजेपी ऐसी गवर्नमेंट है जो कि बिजनेस फ्रेंडली है, बिजनेस सपोर्ट करती है, बिजनेस ग्रो करता है, इकोनॉमी ग्रो करता है। आप देखो भी 2014 से जितने बड़े-बड़े स्टॉक देखो, 2014 से उनमें जो ग्रोथ आई है, 2014 के पहले वो ग्रोथ नहीं थी मैक्सिमम बड़े-बड़े स्टॉक्स में। तो जैसे पता चलेगा बीजेपी, हम यहां सरकारी बात नहीं कर रहे हैं, बीजेपी कांग्रेस नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो फैक्ट है हम उस पर बात कर रहे हैं। जैसे पता चला बीजेपी छोड़ के सरकार बदली, देखो कितने स्टॉक के प्राइस गिर जाएंगे। लेकिन जैसे पता चला बीजेपी फिर से आ गए, देखो फिर से स्टॉक बढ़ेंगे। ये मैटर करता है। कंपनी में बिजनेस कुछ हुआ है, कुछ बिजनेस का हेरफेर हुआ है, कुछ बढ़िया बिजनेस हुआ है इस साल, कुछ खराब बिजनेस हुआ है, उसकी प्राइस, उसकी वजह से प्राइस अप डाउन होंगे। इलेक्शन आने वाला है तो प्राइस का उठा पटक चलेगा। क्यों चलेगा? लोग कंफ्यूज हैं, इन्वेस्टर कंफ्यूज हैं, किसकी सरकार आएगी, इसकी आएगी, उसकी आएगी, उसकी आएगी, लोग कंफ्यूज हैं, तो कोई निकाल रहा है, कोई डाल रहा है, कोई निकाल रहा है, कोई डाल रहा है, तो प्राइस गिर रहा है, प्राइस अप हो रहा है, प्राइस गिर रहा है, प्राइस अप डाउन अप डाउन चलता रहेगा। पता, पता चलेगा ये गवर्नमेंट आ गई तो अगर बीजेपी गवर्नमेंट है तो प्राइस बढ़ेगा, दूसरी गवर्नमेंट आ गई तो प्राइस गिर गया। इलेक्शन का बड़ा फर्क पड़ता है। अब इलेक्शन आने वाला है तो देखो share market up down up down चलता रहेगा इलेक्शन तक। तो price action इतना कैसा लगा आपको, मजा आया सीखने में, समझा पाया मैं आपको? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइए अगर price action को नई तरीके से सीखा और सीख गए, दिमाग, दिमाग की नसों के अंदर अगर price action मैंने घुसा पाया, अगर मैं घुसा मैंने मैं सक्सेसफुल हुआ तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइए, मजा आ गया, क्या सिखाया price action, ऐसा आज तक किसी ने सिखाया नहीं था, ऐसा लिख के बताइए। और हाँ, Kuku एफएम डाउनलोड करने का लिंक हमने पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, ठीक है। और अगर, अ, शून्य भी यूज करना चाहते हो आप, शून्य का भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है।